मैं कैसे लिखता हूँ? ये एक ऐसा सवाल है जो मुझसे बार बार पूछा जाता है। लिखना कोई रासायनिक क्रिया तो है नहीं और ना ही कोई यांत्रिक क्रिया है। अगर ये रासायनिक क्रिया होती तो मैं समीकरणों के आधार से बता देता कि मैं ऐसे ऐसे लिखता हूँ। और यदि कोई यांत्रिक क्रिया होती तो मैं कलपुर्जों की भाषा में, उपकरणों की भाषा में कुछ न कुछ बता देता। लेकिन लिखना तो एक आत्मिक प्रक्रिया है और हमारे जीवन में जो कुछ भी आत्मिक होता है हम उसे ठीक ठीक तरीके से बता नहीं सकते, विश्लेषित नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी ये सवाल मुझसे पूछा जाता है और मैं भी किसी हठी बालक की तरह, किसी ज़िद्दी बच्चे की तरह बार बार इसका जवाब खोजने की कोशिश करता हूँ। इसी कोशिश में मैंने एक चीज़ लिखी जो अपनी नई किताब Khushiyon ke guptchar में शामिल की है। Khushiyon ke guptchar ये मेरी नई किताब है, कविताओं की किताब है। दो महीने हो गए हैं इसे आए हुए, तो कुछ लोगों के लिए तो ये पुरानी किताब भी होगी, लेकिन सबसे ताज़ा किताब यही है। चार सप्ताह में इसका पहला संस्करण समाप्त हो गया और अब ये Amazon पर उपलब्ध हुई है। यानी Amazon पर आने से पहले ही इसका पहला संस्करण ख़त्म हो चुका था। मुझसे बार बार पूछा जाता था कि Amazon पर क्यों नहीं है, Amazon पर क्यों नहीं है, तो अब ये किताब Amazon पर आ गई है। मैं कैसे लिखता हूँ? दांते अलीगियरी ने न्यू लाइफ के शुरुआती पन्नों में एक वाक्य लिखा है जो Hindi अनुवाद में यों है: मैं लिखने की इच्छा से भरा हुआ हूँ, लेकिन शुरू करने की आशंका से घबराया हुआ। ये वाक्य मेरी मेज़ के पास हमेशा कहीं न कहीं चिपका रहता है। लेखक की यात्रा बहुत कुछ कोलंबस जैसी होती है। वो बेतहाशा तैयारी करता है और भारत खोजने निकल पड़ता है। जिस जगह पहुंचता है उसे भारत मान लेता है, बाद में पता चलता है कि वह भारत नहीं था। कोलंबस कभी भारत नहीं खोज पाया। लेखक अपनी किताबों में उन जगहों तक शायद कभी नहीं पहुंच पाता जिनके बारे में वो सोचता बोलता है। खोजने पर तो अमृत भी नहीं मिलता, लेकिन जो कुछ भी अप्रत्याशित मिलता है वह अमृत ही होता है। परंपरा में कहा भी गया है, अमृतम स्याद याचितम, यानी मांगोगे खोजोगे तो अमृत कभी नहीं मिलेगा।
इसीलिए सारी चीज़ें जो मुझसे पूछी जाती हैं कि मैं कैसे, कब, कहाँ, क्यों, किसके लिए लिखता हूँ, इनके उत्तर, इनसे जुड़े तमाम पैराफर्नेलिया हमेशा बदलते रहते हैं। मैं क्यों लिखता हूँ, इसका कोई जवाब नहीं है। कभी कभार जो जवाब मिलता है उसे अधूरा पाता हूँ। धीरे धीरे मेरी यह मान्यता बलवती होती जा रही है कि इस सवाल के जितने भी संभावित जवाब होते हैं वे या तो झूठ होते हैं या अर्ध सत्य। जाहिर है मेरी बुद्धि की सीमा है जो मुझे ऐसा लगता है। मैं अपने लिए लिखता हूँ, मेरे अतिरिक्त कोई उसे पढ़ लेता है तो यह मेरे लिए एक बोनस है। जब ऐसा होता है तो पाता हूँ मेरे आत्म का विस्तार हो गया है और पाठक का आत्म उसमें शामिल हो गया है। तब अनात्म मेरे लिए एक विस्तृत आत्म बन जाता है। इस तरह देखें तो मैं हर उस व्यक्ति के लिए लिखता हूँ जो मुझे पढ़ता है। संगीत के बीच लिखूं या शांति के बीच, भीड़ के बीच लिखूं या निर्जन द्वीप के बीच, मैंने पाया है कि इस तरह की तमाम आदतें और शौक बार बार पहने जाने वाले कपड़ों की तरह झीने हो जाते हैं। अंग्रेजी कवि फिलिप लार्किन की बात को अपने शब्दों में कहूं, लेखक डॉक्टर की तरह नहीं होता कि ज़िंदगी भर एक ही तरीके से इलाज करे। उसे हर बार एक ही सर्जरी के लिए नए नए तरीके ईजाद करने होते हैं। लिखना आपको अकेला बनाता है, लेकिन आप अकेले होकर नहीं लिख सकते। मुझे प्रिय किताबें सामने मेज़ पर चाहिए, भले मैं उनका स्पर्श भी न करूं, लेकिन उनकी ओर देखता ज़रूर रहूं। जैसे रास्ता पता होने के बाद भी आप बार बार ध्रुव तारे की ओर देखते हैं, जैसे रास्ता पता होने के बाद भी आप धीरे धीरे चलते हैं। मैं तेज़ी से तेज़ी में नहीं लिखता। एडम ज़गायवस्की ने ये पंक्तियाँ मेरे लिए ही लिखी हैं। मैं इतना धीरे लिखता हूँ कि लगता है जैसे मैं 200 साल तक जीऊँगा। संगीत बेहद ज़रूरी है। बाहरी संगीत ना हो तब भी अंदरूनी संगीत होना चाहिए, बजना चाहिए। मेरा सारा लेखन दरअसल एक न सुनाई देने वाले संगीत को शब्दों में पकड़ने की कोशिश मात्र है। मैंने दुनिया का कोई ऐसा लेखक नहीं पढ़ा जो अच्छा हो लेकिन जिसके भीतर संगीत ना हो। आरंभ में संगीत है, अंत में संगीत है, बीच में जो कुछ है वो साहित्य है।
आंद्रे जीत की एक दुर्लभ किंतु अप्राप्य नहीं ऐसी एक किताब है, नोट्स ऑन Chopin. वो कहते हैं, Chopin को जितना बजाया जाएगा उतना ही उनको गलत समझा जाएगा। मेरी नज़र में वो संगीत सबसे अच्छा होता है जो खुद को गलत समझे जाने की छूट देता हो। तब उसके एक से ज़्यादा गलत अर्थ हो सकते हैं और उतने ही सही अर्थ। एक लेखक के तौर पर मैं उसी संगीत के पीछे दौड़ता हूँ, चाहे जहाँ बजे। मोत्सार्ट, बेथोफन, Chopin इसमें मेरी मदद करते हैं। ध्वनि से स्नान करते समय मैं शब्द से गीला होता हूँ। मुझे अपनी नीली हरी कोकियो नोटबुक चाहिए, पेंसिल चाहिए, कलम चाहिए, मुझे कंप्यूटर चाहिए, इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, पास में मेरा किंडल चाहिए, मुझे थर्मस भर के चाय चाहिए, मुझे रात चाहिए, मुझे ताबूत जैसे आकार वाली अपनी मेज़ चाहिए, मुर्दों जैसा सब्र चाहिए, कब्र जैसी बेनियाजी चाहिए। खुदाया जाने क्या क्या चाहिए। पर हकीकतन सबसे सुंदर पंक्तियाँ मुझ तक तब आई हैं जब इनमें से कुछ भी मेरे पास नहीं था। इस तरह लिखना मेरे लिए एक दिलकश हिचक है। इसमें एक अचंभा, एक आह्लाद होता है। जब मैं कागज़ पे पेंसिल से लिखता हूँ, पंक्तियाँ लहराते हुए सांप की तरह दिखती हैं, तब मुझे महसूस होता है कि हाँ, मैं ज़िंदगी के करैत से खेलता हूँ। मेरे पास सपने हैं, लेकिन फूहड़ महत्वाकांक्षाएं नहीं हैं। मुझे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। मैं चाहता हूँ कि उम्र पूरी होने तक मैं चार सुंदर पंक्तियाँ लिख लूँ। जब मैं मरूंगा, वही चार पंक्तियाँ मुझे कंधा देंगी।
कविताओं की मेरी नई किताब Khushiyon ke guptchar रुख पब्लिकेशन से प्रकाशित है और अब Amazon पर भी उपलब्ध है। आप अपनी प्रति तुरंत मंगवा लीजिए।